नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, अपने खिलाफ बातें सुनकर हार मत मानना, अपने खिलाफ बातें सुनकर हार मत मानना, क्योंकि शोर खिलाड़ी नहीं तमाशाई किया करते हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पर। और एनटीए की ये महत्वपूर्ण सीरीज है प्यारे बच्चों, जल्द ये शो हो जाएगी और टेंशन मत लेना, शो होने से पहले एनसीईआरटी की सीरीज आपको साथ में शुरू कर दी जाएगी, क्योंकि मैं जब भी कोई सीरीज शुरू करता हूं उससे पहले ना उनको अच्छे से खुद अध्ययन करता हूं, क्योंकि मेरे खुद के अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे फिर मैं आप, आगे आपको पढ़ा पाऊंगा। कॉन्सेप्ट इन द सेंस कि मैं आपको सिखाऊंगा कैसे। पहले प्यारे बच्चों खुद उस पर ना टीचर को रिसर्च करनी होती है कि कैसे उसका बच्चा अच्छे से समझ पाएगा। तो एग्ज़ाम से पहले चिंता मत करना। मैं प्यारे बच्चों जो कम से कम है ना सिक्स से लेकर टेन तक की जो एनसीईआरटी या प्लस वन टू की, प्लस वन और टू की एनसीईआरटी मैं ज़रूर कवर करवाऊंगा। क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, <clears throat> इसकी ना PDF GK by Pardeep sir के टेलीग्राम से ले सकते हो। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान सहयोगी देशों के समूह में निम्नलिखित में कौन सो देश शामिल थे? ठीक है प्यारे बच्चों, सहयोगी देश तो एक है ना आप जर्मनी, जापान, इटली, ये नहीं थे। जर्मनी, जापान, इटली नहीं थे और इनके कारण ही ना कौन सा विश्व युद्ध हुआ था? दूसरा विश्व युद्ध हुआ था। और ये कहा गया प्यारे बच्चों, जर्मनी, जापान, इटली को कभी भी कौन सी पावर नहीं दी जाएगी, वीटो पावर नहीं दी जाएगी। दी तो भारत को भी नहीं जाएगी, लेकिन मिल सकती है कह रही हैं, लेकिन जर्मनी, जापान, इटली को नहीं दी जाएगी। तो सहयोगी में कौन शामिल हो सकते हैं? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हो गया, उस टाइम सोवियत संघ बोलते थे, सोवियत संघ हो गया आपका प्यारे बच्चों, ब्रिटेन हो गया। ये किस में होते थे? ये सहयोगी देश में होते थे। तो जर्मनी, जापान, इटली खिलाफ थे। और दूसरा विश्व युद्ध एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को क्या हुआ था? शुरू हुआ था। जर्मनी ने पोलैंड पर क्या कर दिया था? आक्रमण कर दिया था। पहला विश्व युद्ध है ना, उसमें ऑस्ट्रिया के राजकुमार की क्या कर दी गई थी? हत्या कर दी गई थी। तो ये चीजें है ना प्यारे बच्चों, आप आसानी से समझोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक हुआ। और फिर है ना कहते हैं जापान के दो शहर पर अमेरिका ने, एक का नाम था हिरोशिमा, हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर क्या गिराए गए थे? बॉम्ब गिराए गए थे, लिटिल बॉय और फैटमैन। बॉम्ब के नाम याद करना, फैटमैन और लिटिल बॉय। और जापान है ना पहले विश्व युद्ध में ना ए, मतलब क्या था, जर्मनी के खिलाफ लड़ा था और दूसरे में जर्मनी के साथ लड़ा था, ये याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, किस महाद्वीप में है? ये प्यारे बच्चों वैसे तो बहुत से देशों में फैला हुआ है, लेकिन इसकी एक्चुअल लोकेशन है ना अफ्रीका महाद्वीप में रहेगी। और भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है ना वो थार मरुस्थल हो जाएगा, जो कहाँ पर रहेगा आपका, राजस्थान के एरिया में रहेगा, अफ्रीका महाद्वीप में। अफ्रीका महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ये प्यारे बच्चों जो सीईटी की बुक है जो आप भारी टाइम से डिमांड कर रहे थे, हरियाणा में इस टाइम पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली बुकों में ये शामिल करने के लिए आपका धन्यवाद। और प्यारे बच्चों ये बुक है ना आपको साढ़े तीन सौ रुपये से लेकर आपको 360, 370 यानी 400 रुपये से ज़्यादा नहीं देनी। साढ़े तीन सौ भी मिल सकती है दूर वाले एरिया में, 400 में सभी सब्जेक्ट इस बुक में रहेंगे। और जो पैटर्न है ना एनटीए के, उस पर कोशिश की गई है हमने ये बुक है, प्रीवियस ईयर भी रहेंगे, सारी चीज़ें रहेगी। अच्छी लगे तो देख लेना, हरियाणा के हर बुक स्टोर पर ये बुक उपलब्ध रहेगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में भारत की कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती है? प्यारे बच्चों और नदियाँ बंगाल की खाड़ी में ना आपने गोदावरी का नाम सुना होगा, और प्यारे बच्चों महानदी कृष्णा गोदावरी, कृष्णा गोदावरी, कृष्णा गोदावरी ये कहाँ पर गिरती है? वे ऑफ बंगाल में गिरती है। वे ऑफ बंगाल में गिरने का काम करती है, बंगाल की खाड़ी में गिरने का काम करती है। ठीक है, नदियों का एक टॉपिक बताऊंगा, कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है, कौन सी क्या होती है। भारत का पहला प्रा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा प्यारे बच्चों, ये आपके लिए आज होमवर्क भी रहेगा। भारत का पहला परागणकारी पार्क कहाँ खोला गया था? ये क्वेश्चन प्यारे बच्चों आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना है। भारत का पहला परागणकारी पार्क कहाँ खोला गया, और कल इसका जवाब मैं स्टार्टिंग में दूंगा किस बच्चे ने इसका जवाब दिया था। भारत में मोहम्मद अली और शौकत अली द्वारा शुरू किया गया आंदोलन का नाम क्या था? तो इन्होंने प्यारे बच्चों खिलाफत आंदोलन चलाया था। कौन सा आंदोलन चलाया था? खिलाफत आंदोलन चलाया। वैसे ये आंदोलन प्यारे बच्चों दिसंबर 1919 में चला, लेकिन एक बार एच टेट के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था खिलाफत आंदोलन कब चला, तो एच टेट ने 1920 माना था, लेकिन ये चला 1919 में था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? खिलाफत आंदोलन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने इसकी क्या की थी? अध्यक्षता की थी। अली बंधुओं ने चलाया था और महात्मा गांधी इसके क्या बने थे? अध्यक्ष बने थे। क्यों चलाया था? क्योंकि प्यारे बच्चों फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है ना, जो 1914 से लेकर 1918 तक चला था, इसमें क्या हुआ था, किसने किसका साथ दिया था? इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में प्यारे बच्चों जो है ना मुसलमानों ने ना इस कंडीशन पर अंग्रेजों का साथ दिया कि वो तुर्की के खलीफा के साथ बुरा व्यवहार नहीं करेंगे। और जैसे ही युद्ध समाप्त होता है ना प्यारे बच्चों, कहते हैं मुसलमानों ने तुर्की के खलीफा के साथ कहते हैं उसके पद को समाप्त करना चाहा तो मुसलमानों ने खिलाफत आंदोलन शुरू कर दिया। और इस आंदोलन में जब सफलता मिलती नहीं दिखी ना तो महात्मा गांधी ने ना कौन सा आंदोलन शुरू कर दिया, असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू किया। और जिस दिन असहयोग आंदोलन शुरू हुआ ना उस दिन कहते हैं कि बाल गंगाधर तिलक की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई, जिनके समाचार पत्र मराठा और केसरी थे और मराठा अंग्रेजी भाषा का था। सिकंदर के इतिहासकार निम्न में किस गणराज्य के जनों का अगल सोई कहते थे? तो सिकंदर के इतिहासकार प्यारे बच्चों ये आता है अगर गणराज्य, किससे कहते थे उसको? अगर गणराज्य से कहते थे। और सिकंदर है ना, इनके पिता का नाम क्या होता था? फिलिप होता था। और सिकंदर है ना प्यारे बच्चों तीन सौ उनसठ में ना इनके पिता राजा बनते हैं मकदूनिया के, और 356 ईसा पूर्व सिकंदर का क्या होता है, जन्म होता है। और प्यारे बच्चों ये ना एक भारत में हाइडेस्पीच का युद्ध लड़ता है सिकंदर, और ये धना नंद का क्या होता है, समकालीन होता है। 326 ईसा पूर्व ये भारत पर आक्रमण करता है। 323 ईसा पूर्व बेबीलोन में सिकंदर की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो अगर गणराज्य रहेगा, और अगर गणराज्य का प्रमुख केंद्र कौन सा हुआ करता था, अगरवा हुआ करता था। कौन सा होता था? कहते हैं अगरवा है ना, एक सूरसेन होते थे महाराजा अग्रसेन के भाई, उन्होंने मथुरा बसाने का काम किया। अगरवा महाराजा अग्रसेन ने बसाया था। ये अगर गणराज्य की राजधानी होती थी। राज्य के वर्तमान महेंद्रगढ़ जिले में कौन सा गणराज्य विस्तृत था? तो ये प्यारे बच्चों अर्जुनायन, अर्जुनायन। और प्यारे बच्चों हरियाणा के सभी गणराज्य पर मैंने एक वीडियो डाल रखी है, हरियाणा के गणराज्य बाय प्रदीप सर भर देना, उसमें सारे के सारे गणराज्य मैंने डिटेल से बता रखे हैं। तो राज्य के वर्तमान महेंद्रगढ़ जिले में कौन सा गणराज्य विस्तृत था? तो ये अर्जुनायन गणराज्य था। कौन सा गणराज्य विकसित था? अर्जुनायन गणराज्य था। तो ये महेंद्रगढ़ जिले में कौन सा गणराज्य था? अर्जुनायन गणराज्य हुआ करता था। आगे आता है मुक्ति के युद्ध में निम्नलिखित में किसने यूनानियों के खिलाफ चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता की थी? तो ये योद्धों ने की थी। किसने की थी? योद्धे गणराज्य ने ना। योद्धे कहते हैं युधिष्ठिर के वंशज का ये गणराज्य होता था। तो योद्धे गणराज्यों ने यूनानियों के खिलाफ चंद्रगुप्त मौर्य की क्या की थी? सहायता की थी। और चंद्रगुप्त मौर्य ने ना कहते हैं प्यारे बच्चों किस वंश की नींव रखी थी? मौर्य वंश की नींव रखी थी। और अगर आए ना जीटी रोड का निर्माण किसने कराया? अगर शेरशाह सूरी ऑप्शन में ना आए तो जीटी रोड का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया। इसे किस नाम से जाना जाता था? उत्तरापंथ के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? उत्तरापंथ के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आसी का आसीगढ़ किला कब बना था, जो पृथ्वीराज चौहान के द्वारा बनाया गया? ये शताब्दी पूछा जाएगी प्यारे बच्चों। आसीरगढ़ का किला है ना, ये बारहवीं शताब्दी में बनाया गया था। किस में बनाया गया और किसने बनाया था ये किला? पृथ्वीराज चौहान ने इस किले का निर्माण करवाया। और इस किले को किसका किला कहा जाता है? तलवारों का किला। किसका किला कहा जाता है? तलवारों का किला। किस किले को कहा जाता है? आसीरगढ़ के किले को किसका किला कहा जाता है? तलवारों का किला। किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने बनाया था। और आसी में ना पृथ्वीराज चौहान का कौन सा दोस्त रहता था? गोविंद राय। कहाँ पर रहता था? आसी में। और एक पृथ्वीराज चौहान ने गोहाना, गोहाना कहाँ पर रहेगा? सोनीपत में। इस किले का भी पृथ्वीराज चौहान ने क्या किया था? निर्माण करवाया था। तो गोहाना के किले का भी निर्माण पृथ्वीराज चौहान ने किया था। बारहवीं शताब्दी में निम्न में किसने तरावड़ी और आसी में किले का निर्माण कराया? तो तराइन या तराइन करनाल। तरावड़ी कहाँ पर हो जाएगा? तरावड़ी कहाँ पर हो जाएगा? करनाल में हो जाएगा। और आसी कहाँ पर हो जाएगा? आसी हिसार में हो जाएगा। ठीक है, तो प्यारे बच्चों जो आप है ना ब्लू बर्ड हिसार में है और ब्लैक बर्ड झील पूछे ना तो ये कहाँ पर रहेगा? आसी में रहेगा। और इसे कहते हैं आसी सेठ ने बसाने का क्या किया था? काम किया था। और पेड़े कहाँ के फेमस हो जाएंगे? आसी के क्या फेमस हो जाएंगे? पेड़े फेमस है हो जाएंगे। तो ये भी आगामी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बारहवीं शताब्दी में निम्न में किसने तरावड़ी और आसी के किले का निर्माण करवाया था? तो ये किसने करवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने करवाया था। और कहते हैं चंद्रबरदाई है ना पृथ्वीराज चौहान का दोस्त होता था। और कहते हैं चंद्रबरदाई और पृथ्वीराज चौहान का एक ही दिन जन्म हुआ था और एक ही दिन मृत्यु हुई थी, ऐसा पृथ्वीराज रासो में लिखा हुआ है, लेकिन इसमें ज्यादा सच्चाई नहीं है। कहते हैं ग्यारह सौ छियासठ से लेकर ग्यारह सौ बानवे तक इनका क्या माना जाता है? जीवन काल माना जाता है। और पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई की फेमस रचना थी। किस चौहान शासक ने तोमरों को बुरी तरह हराकर दिल्ली और आसी के दुर्ग पर कब्जा किया? तो ये किया था प्यारे बच्चों विग्रह राज ने किया था। किसने किया था? विग्रह राज। विग्रह राज किस वंश का शासक था? चौहान वंश का शासक था। और इसने ना किसको हराया था? तोमरों का। और तोमर वंश के इतिहास की जानकारी यश तिलक चंपू में मिलती है। ये भी क्वेश्चन आएगा कि तोमर वंश के इतिहास की जानकारी हमें कौन सी पुस्तक देती है? तो तोमर वंश के इतिहास की जानकारी प्यारे बच्चों हमें यश तिलक चंपू हमें तोमर वंश के इतिहास की क्या देती है? जानकारी देती है। Next question will be very important. प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में बल्लभगढ़ के निम्नलिखित में किसने दिल्ली के क्रांतिकारी सेना का नेतृत्व किया? तो प्यारे बच्चों ऑप्शन में ना राजा नाहन सिंह था। और ऑप्शन अलग-अलग थे, तो नाहन सिंह के साथ जाना पड़ा। वैसे प्यारे बच्चों ये नाहन सिंह नहीं, राजा नाहर सिंह थे। और राजा नाहर सिंह को बल्लभगढ़ का क्या कहा जाता है? शेर कहा जाता है। अभी प्यारे बच्चों बल्लभगढ़ है ना, इसका नाम चेंज कर दिया गया। गुरुजी बल्लभगढ़ का क्या नाम रहेगा नया? तो बल्लभगढ़ को वर्तमान में बलरामगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। तो आगामी एग्जाम में ये क्वेश्चन भी प्यारे बच्चों आपको देखने को मिलेगा। तो राजा नाहर सिंह को कहाँ का शेर कहा जाता है? बल्लभगढ़ का शेर कहा जाता है। और राजा नाहर सिंह वन्यजीव अभयारण्य रेवाड़ी में है, बाकी जो चीज है फरीदाबाद में है। रेवाड़ी का यह राजा हरियाणा में अठारह सौ सत्तावन में भारतीय विद्रोह के मुख्य नेताओं में से एक थे। तो रेवाड़ी का पूछे तो प्यारे बच्चों राव तुलाराम हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? राव तुलाराम हो जाएंगे। और इनके साथ है ना इनके भाई थे गोपाल सिंह। हालांकि गोपाल सिंह ने ना कहाँ का नेतृत्व किया? नारनौल का। तो राव तुलाराम और गोपाल सिंह अंग्रेजों से कहाँ टकराए थे? नसीबपुर में टकराए थे। नसीबपुर कहाँ पर रहेगा? नारनौल में रहेगा। कहाँ पर टकराए थे? नसीबपुर नारनौल में टकराए थे। कहाँ पर टकराए थे? नसीबपुर नारनौल में टकराए थे। और इसके बाद राव तुलाराम कहाँ चले गए थे? कहते हैं अफगानिस्तान चले गए। और पेचिस के चलते ना तेईस सितंबर अठारह सौ तिरसठ को राव तुलाराम की मृत्यु हो गई। और हरियाणा सरकार तेईस सितंबर को कौन सा दिवस मनाती है? शहीदी दिवस मनाती है। तो हरियाणा का शहीदी दिवस कब होता है? तेईस सितंबर को होता है। अंबाला में ब्रिटिश छावनी कब बनाई गई? अंबाला में यानी अंबाला में ब्रिटिश छावनी कब स्थापित की गई? इसका मतलब क्या है? ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि अंबाला कैंट कब बना? तो अंबाला कैंट अठारह सौ तरतालीस में बना था। कैंट छावनी किसको बोलते हैं? कैंट को बोलते हैं। ये क्वेश्चन प्यारे बच्चों HSSC का मैं कहूँ I love you question है तो कोई गलत बात है नहीं होगी। कम से कम आठ से दस एग्जामों में आ चुका है। अंबाला कैंट कब बना था? अठारह सौ तैंतालीस में अंबाला कैंट बना था, तो ये याद कर लेना। अंग्रेजों द्वारा हरियाणा पर अधिकार होने पर अंग्रेजों ने पटौदी का क्षेत्र निम्न में किसे सौंपा था? ये फैज खां को। एक व्यक्ति होते थे प्यारे बच्चों फैज तलब खां, फैज तलब खां, फैज तलब नामक व्यक्ति को ये एरिया सौंपा था। और पटौदी है ना, ये कहाँ की रियासत रहेगी? गुरुग्राम की क्या रहेगी? रियासत रहेगी। पटौदी कहाँ की रियासत रहेगी? गुरुग्राम की रियासत रहेगी। और नवाब मंसूर अली खान पटौदी का संबंध कहाँ से था? तो नवाब मंसूर अली खान पटौदी का संबंध गुरुग्राम से होता था। ये भी आगामी एग्जाम में आ सकता है। नवाब मंसूर अली खान कहाँ से थे? पटौदी से हुआ करते थे। और इनके बेटे सैफ अली खान है और पुत्र वधु करीना कपूर है। पशुधन जनगणना दो हज़ार बारह के अनुसार हरियाणा की पशुधन जनसंख्या कितनी मिलियन है? तो प्यारे बच्चों ये है ना दो हज़ार बारह के अनुसार आठ पॉइंट तीन मिलियन थी, ठीक है, 8.81 मिलियन, 8.81 मिलियन थी। अब तो ये बढ़कर प्यारे बच्चों क्रॉस कर गई है 10 के आसपास, लेकिन कितनी थी? 8.81 मिलियन थी, ठीक है। कृषि कियोस्क कौन सी परियोजना के तहत आता है? तो कृषि कियोस्क प्रधानमंत्री फसल बीमा, प्रधानमंत्री फसल, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत आता है। किसके तहत आता है? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत क्या आता है? कृषि कियोस्क आता है। ये आगामी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पक्का पूछा जाएगा। हरियाणा की कितने प्रतिशत भूमि में कृषि की जाती है? तो हरियाणा की लगभग प्यारे बच्चों 80% भूमि पर क्या की जाती है? कृषि की जाती है। क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आपसे पक्का पूछा जाएगा। और पूरे विश्व की अगर पूछे कितनी परसेंट जनता कृषि पर निर्भर करती है, तो पूरे विश्व की ना आप याद कर लेना प्यारे बच्चों इक्यावन परसेंट और हरियाणा की दो तिहाई सत्तर परसेंट जनता हरियाणा की आज भी कृषि पर निर्भर है। लेकिन हरियाणा के कितने परसेंट एरिया पर कृषि होती है? तो हरियाणा के अस्सी परसेंट एरिया पर क्या होती है? हरियाणा की कितनी प्रतिशत भूमि खेती की जाती है? तो हरियाणा की अस्सी परसेंट भूमि पर खेती की जाती है। भारत के केंद्रीय पूल में खाद्यान्न का सबसे बड़ा योगदान देने वाले के तौर पर हरियाणा का कौन सा स्थान आता है? तो केंद्रीय पूल में खाद्यान्न में सबसे कौन सा नंबर आता है? दूसरे नंबर पर हरियाणा आता है। पहले पे कौन आता है आप कमेंट करना। भारत के केंद्रीय पूल में खाद्यान्न का सबसे बड़ा योगदान देने वाले के तौर पर हरियाणा कौन से नंबर पर रहेगा? हरियाणा दूसरे नंबर पर रहेगा। हरियाणा में खरीफ की प्रमुख फसल कौन सी है? ये तो ऑप्शन के हिसाब से आप है, मतलब शॉर्ट आउट कर सकते हो प्यारे बच्चों। धान है ना, ये भी खरीफ की प्रमुख फसल है। कपास है, ये भी खरीफ की क्या रहेगी? प्रमुख फसल रहेगी। रबी की गेहूं और सरसों हो जाएगी। हरियाणा मूल रूप से क्या है? तो हरियाणा मूल रूप से प्यारे बच्चों कृषि वाला राज्य हो जाएगा। हरियाणा मूल रूप से कौन सा राज्य रहेगा? कृषि वाला राज्य रहेगा। हरियाणा के ना सत्तर परसेंट प्लस लोग आज भी कृषि पर निर्भर रखते हैं और हरियाणा की अस्सी परसेंट भूमि पर आज क्या की जाती है? कृषि की जाती है। और कृषि के क्षेत्र में अगर आपसे पूछे ना कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? मौसमी बेरोजगारी। कृषि के क्षेत्र में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? तो कृषि के क्षेत्र में प्यारे बच्चों मौसमी बेरोजगारी पाई जाती है। ये भी आगामी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कृषि के क्षेत्र में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? मौसमी बेरोजगारी पाई जाती है। अनुसंधान संस्थान सी I R B हरियाणा के हिसार में है। C I R B Central Institute on Research on Buffalo, Central Institute research on buffalo. ये कहने का मतलब है केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र हो जाएगा। केंद्रीय central institute research on buffalo, central institute research on buffalo केंद्रीय भैंस अनुसंधान केंद्र हो जाएगा। उन्नीस सौ पिचासी में बना था। चौधरी चरण सिंह कृषि विद्यालय की स्थापना कब हुई? चौधरी चरण सिंह है ना, पहले चौधरी चरण सिंह के बारे में पढ़ो। चौधरी चरण सिंह प्यारे बच्चों ये क्या होते थे? किसान नेता होते थे। और चौधरी चरण सिंह भारत के क्या रहे हैं? प्रधान मंत्री भी रहे हैं। और इनके नाम पर हरियाणा में कौन सी यूनिवर्सिटी है? H A U Haryana agriculture university, जो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल क्षेत्रफल पर फैली हुई है। और ये चौधरी चरण सिंह है ना, ये यूनिवर्सिटी 1970 में बनी थी। और चौधरी चरण सिंह ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने कभी भी लोकसभा का सामना नहीं किया, इस्तीफा दे दिया था। तो ये याद कर लेना प्यारे बच्चों, ये मतलब 1970 में बनी थी। एच ए यू यूनिवर्सिटी कब बनी थी? नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, हरियाणा के किस जिले में मवेशियों की जनसंख्या सबसे अधिक है? ऑप्शन के हिसाब से पुरानी जनगणना के अनुसार ना पशुधन सबसे ज्यादा हिसार वो भिवानी में था, और वर्तमान में पशुधन ज्यादा कहाँ पर है? हिसार में। पहले पशुधन ज्यादा कहाँ पर होता था? भिवानी में होता था, लेकिन वर्तमान में पशुधन ज्यादा हिसार में है, कम कहाँ पर है पशुधन? पंचकुला में पशुधन कम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, ये आज का अंतिम क्वेश्चन रहेगा, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है? हरियाणा में खालिस्तान सबसे बड़े क्षेत्र में उगाया जाता है कि हरियाणा में कौन सी फसल सबसे, ये मतलब ये पूछा गया था हरियाणा में आम। प्यारे बच्चों ऑप्शन के हिसाब से ही जाना पड़ता है ऐसे क्वेश्चनों पर। वैसे खुम्बी है ना, हरियाणा में सबसे ज़्यादा क्या होती है? खुम्बी होती है। तो इसमें सबसे बड़े क्षेत्र पर क्या उगाया जाता है? आम उगाया जाता है। तो आम नींबू वगैरह थे, उसमें हमें किसके साथ जाना पड़ा? आम के साथ जाना पड़ा। और प्यारे बच्चों सबसे इम्पोर्टेंट है आम की बागवानी कहाँ पर नहीं होती, ये भी क्वेश्चन आता है। आम की बागवानी हरियाणा में महेंद्रगढ़ में नहीं होती। ये था आज का लेक्चर। और आज का लेक्चर प्यारे बच्चों आपको कैसा लगा आप हर बच्चा कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि प्यारे बच्चों जब तक आप बताओगे नहीं हमें पता नहीं चलेगा। सीईटी का कोर्स है ना प्यारे बच्चों, ले सकते हो मात्र 500 से कम रुपए में सीईटी का आप बेच ले सकते हो। शायद चार सौ उनचास रुपये में है, चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर फोर डबल जीरो फोर सेवन। हर सब्जेक्ट के दो टीचर आपको मिलेंगे। तो कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए और किसी भी हालत में एजुकेशन को बंद मत होने देना। ये दुनिया है ना, ये खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।